Technical Analysis cryptocurrency market में काम करती है या नहीं। दोस्तों, अक्सर सुनने में आता है कि बिटकॉइन मार्केट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल मार्केट है, जिसकी वजह से यहाँ पर Technical Analysis काम नहीं करती। दोस्तों, अब Technical Analysis इस मार्केट में काम करती है या नहीं, ये तो आप लोगों को डिसाइड करना है। मैं तो सिर्फ आप लोगों को कुछ चार्ट्स दिखाना चाहूँगा, लेकिन हाँ, उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि मार्केट जितना ज़्यादा मैच्योर होती है, मार्केट में जितना ज़्यादा पैसा होता है, उस मार्केट में Technical Analysis उतना ज़्यादा काम करती है। मार्केट जितना ज़्यादा इलिक्विड होती है, मार्केट में जितना कम पैसा होता है, उस मार्केट में Technical Analysis की वैल्यू उतनी कम हो जाती है। दोस्तों, अक्सर ये सुनने में आता है कि बिटकॉइन मार्केट में मैनिपुलेशन बहुत ज़्यादा होती है। दोस्तों, Cryptocurrency market में 2000 कॉइन्स हैं। मेरी नज़र में सबसे कम मैनिपुलेशन बिटकॉइन में होती है। क्यों? क्योंकि उसका जो मार्केट कैप है वो बाकी के 2000 कॉइन से ज़्यादा है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि जितनी ज़्यादा मार्केट कैप होगी, जितना ज़्यादा उस मार्केट में पैसा होगा, उसमें मैनिपुलेशन करना उतना मुश्किल हो जाता है। अगर अल्ट कॉइन्स की बात करें तो उन्होंने आए दिन 50%, 60%, 70% के गेन्स भी होते हैं और 50, 60, 70% के लॉसेस भी होती हैं। इस तरीके से बिटकॉइन में नहीं होता। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। मैं आपको पहला चार्ट दिखाना चाहूँगा, आप खुद एनालाइज करिएगा, मैं कुछ भी नहीं कहूँगा, आपको सिर्फ चार्ट को अच्छे से एनालाइज करना है। दोस्तों, ये जो चार्ट है ये बिटकॉइन वर्सेस यूएस डॉलर का चार्ट है, 2017 से लेकर आज तक का चार्ट है। अब इसमें मैं कुछ चेंजेस करूंगा, आप उनको अच्छे से एनालाइज करिएगा। दोस्तों, अब इस चार्ट को देखें कि जब प्राइस यहां से 2017 में ऊपर जा रही थी और इसमें एक डंप आया था, वो डंप रुका कहां था? यहां पर। तो इस प्राइस रेंज को हमने कंसीडर कर लिया एज अ सपोर्ट लेवल। उसके बाद आप देख सकते हैं 1 2 3 4, 4 टाइम जब भी बिटकॉइन में डंप आया तो इस लेवल ने एक्ट किया एज अ सपोर्ट। दोस्तों, ये Technical Analysis नहीं है तो फिर पता नहीं क्या है Technical Analysis. दोस्तों, इस विक को देखें, ये रुकी कहां, इसमें बाइंग प्रेशर कहां से आई? दोस्तों, जब ये लाइन टूटी, ये सपोर्ट की लाइन टूटी, तो इसमें 50% का डंप क्यों आया? दोस्तों, ये सारे वही क्वेश्चंस हैं, ये सारे वही प्रिंसिपल्स हैं जो कि Technical Analysis में यूज होते हैं। चलिए दोस्तों, मैं आपको एक और चार्ट दिखाता हूं, उसको भी अच्छे से एनालाइज करिएगा। दोस्तों, ये है वो चार्ट, इसको आपको अच्छे से एनालाइज करना है।
दोस्तों, ये जो पैटर्न है Technical Analysis में हम इस पैटर्न को कहते हैं डिसेंडिंग ट्रायंगल, जिसमें सपोर्ट फिक्स होता है और ऊपर से लोअर हाइज बनती हैं। दोस्तों, इसकी जो फर्स्ट हाई है अप्रोक्सीमेटली 12,000 है और इसका जो सपोर्ट है वो अप्रोक्सीमेटली 6,000 है। जब 12,000 से 6,000 पे प्राइस आएगी तो 50% का ये डंप है। और आप यहां पर देखें, जब ये पैटर्न नीचे की तरफ टूटा तो 50% का डंप। दोस्तों, exactly same patterns, exactly same नतीजे जो कि हम Technical Analysis में देखते हैं। चलिए दोस्तों, एक और आखिरी चार्ट मैं आपको दिखाना चाहता हूं। दोस्तों, ये बिटकॉइन का चार्ट है, तकरीबन 6-7 साल का ये चार्ट है, 2013 से तकरीबन 2019 तक का ये चार्ट है। इसमें आप देखें, यहां पर जो हमारे पास एक लाइन है जो कि एक्ट कर रही थी एज अ सपोर्ट। जब यहां से प्राइस गिरना स्टार्ट हुई तो हमारे पास एक ही क्वेश्चन था कि ये प्राइस कहां तक गिरेगी। अकॉर्डिंग टू Technical Analysis हमें क्या करना था, हमें पास्ट प्राइस मूवमेंट को देखना था। और हमने क्या देखा कि यहां पर भी सेम पैटर्न था, यहां पर भी एक लाइन थी जो कि 4 से 5 बार एज अ सपोर्ट एक्ट कर चुकी थी। और जब प्राइस इस सपोर्ट से नीचे गिरी तो इसमें जो गिरावट आई थी वो कितनी आई थी, 50%। तो दोस्तों, इससे हमें एक क्लियर इंडिकेशन मिल रहा है कि प्राइस में कितनी गिरावट आ सकती है। अब इसको मैं और इंटरेस्टिंग करके आपको दिखाना चाहता हूं। ये देखें दोस्तों, जब पिछली बार सपोर्ट से प्राइस गिरी थी तो रुकी थी कहां पर, 200 मूविंग एवरेज के ऊपर। और यहां पर देखें, जब सपोर्ट टूटा और प्राइस गिरना स्टार्ट हुई तो रुकी कहां पर, 200 मूविंग एवरेज। दोस्तों, ये कुछ एग्जाम्पल्स थी जो कि मैं आप लोगों को दिखाना चाहता था। अब फैसला आप लोगों को करना है कि Technical Analysis काम करती है या नहीं। अगर मुझसे पूछेंगे तो मैं ये कहूँगा कि जिस मार्केट में जितना ज़्यादा पैसा होगा Technical Analysis वहाँ पर उतना अच्छे तरीके से काम करेगा। दोस्तों, ये बिटकॉइन का चार्ट है। जितनी भी क्रिप्टो करेंसीज हैं, बिटकॉइन की जो मार्केट कैप है वो सबसे ज़्यादा है, इसी वजह से यहाँ पर ये काम कर पा रही है। लेकिन जो छोटे-छोटे अल्ट कॉइन्स हैं उनमें वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा है, वो बहुत इलिक्विड मार्केट्स हैं, वहाँ पर शायद इस तरीके से काम ना कर पाए। दोस्तों, उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। Please like, comment and subscribe. It's completely free my friends.